हाँ तो भाई कैसे हो सब लोग, बढ़िया हो ना? कमेंट्स में ज़रूर से बता के जाना। देखो HyperOS 2.0 के लिए दो मेरे पास जो है, एक गुड न्यूज़ है, एक बैड न्यूज़ है। आज की वीडियो में अभी हम बात करेंगे बैड न्यूज़ की, और जो गुड न्यूज़ वाली वीडियो है वो आपको आज रात को देखने को मिल जाएगी, तो उसके लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पे हंड्रेड लाइक्स का टारगेट रखते हैं, मेरे को पता आप कंप्लीट ज़रूर से कर दोगे। सबसे पहले बात करते हैं बैड न्यूज़ के बारे में, और यही इस वीडियो का टॉपिक है। सबसे पहले देखो भाई, यहाँ पर जो HyperOS 2.0 का रोल आउट है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है। दिसंबर स्टार्ट हो चुका है, जो कि आप कैलेंडर विजिट के अंदर देख सकते हो, और स्टिल जो Xiaomi ने यहाँ पर क्लेम किया था वो यहाँ पे जो प्रॉमिस है वो यहाँ पे ना अभी कंप्लीट होता हुआ देखने को नहीं मिल रहा। मैंने कुछ दिन पहले आपके साथ ना इन डिवाइसेस की लिस्ट शेयर की थी दो तीन दिन पहले, और इनमें मैंने आपको बताया था जो HyperOS 2.0 का अपडेट है वो नवंबर 2024 में ग्लोबली कौन कौन से डिवाइस के अंदर मिला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो Xiaomi 14, Xiaomi 13T Pro है, 14T Pro है और Xiaomi Pad 6s Pro है, उसके बाद Xiaomi 14 Ultra। तो इनको यूरोप एंड ग्लोबल दो रीजन के अंदर ही देखने को मिला है। अब जो ग्लोबल है इसमें काफ़ी सारे भाई जो कंट्रीज़ वगैरह आ जाती हैं, तो ये हम मान सकते हैं। अब इसके अलावा ये रहा यहाँ पे HyperOS 2024 का, यहाँ पे अगर आप देखोगे सिंगापुर का Website, और इसके ऊपर सब कुछ मेंशन्ड है, और इसमें ग्लोबल के लिए सारे के सारे डिवाइसेस के लिए जो रिलीज शेड्यूल है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब अगर आप देखोगे तो मोस्टली जो डिवाइसेस हैं फ़ोन्स में अगर आप आओगे ना तो सिर्फ और सिर्फ Xiaomi series के फ़ोन्स के लिए ये जो फर्स्ट फ़ोन्स आपको लिस्ट दिख रही है, सिर्फ इनको ही अपडेट नवंबर में डिलीवर किया गया है। और ये जो शेड्यूल है इसके अकॉर्डिंगली ये एक्सपेक्टेड डेट थी जो कि आप देख सकते हो, बट स्टिल काफ़ी लोगों ने इसको जो है एज यहाँ पे ये जो है पक्का समझ लिया कि ये जो अपडेट है ना ये कंफर्म्ड है, इस तारीख को हमें देखने को मिल जाएगा। तो देखिए तो यहाँ पर अगर आपको Xiaomi series के जितने फोन्स देखने को मिलते हैं ऑलमोस्ट सबको मिल चुका है एक्सेप्ट Xiaomi 14T, इसको अभी जो है स्टार्ट देखने को नहीं मिला और इसको मिल जाना चाहिए था भाई। ये बिल्कुल लेटेस्ट एंड फ्रेश मॉडल है, हाई एंड फ्लैगशिप फोन है इस ईयर का ग्लोबली, तो इसको मिलना चाहिए था इस सीरीज को। तो सबसे पहले प्रॉमिस भी किया गया था बट इसको नहीं मिला। उसके बाद Redmi Note 13 सीरीज आ चुकी है। अब मेरे को लगता है जो ये दिसंबर का फर्स्ट वीक है इसको यहाँ पे जो है Redmi Note 13 सीरीज को इंक्लूड किया जाएगा। और पोको की बात करें तो Poco F6 Pro and X6 Pro को भी यहाँ पे इंक्लूड किया जा सकता है। और ये रहा दिसंबर का जो कि एक्सपेक्टेड है। अब ये जो सारे डिवाइसेस हैं मेरे को लगता है एंड ऑफ दिसंबर में ना आपको यहाँ पर ये सारे जो फोन्स देखने को मिलते हैं Xiaomi series के, सिर्फ और सिर्फ इनको अपडेट देखने को मिलेगा। पब्लिक वर्जन तक मैं बात कर रहा हूँ, मिड ऑफ दिसंबर आप मान सकते हो कि इनको अपडेट मिल जाएगा।
और स्टार्टिंग ऑफ जनवरी में आपको ये सारे जो फ़ोन्स हैं ना इनके लिए अपडेट देखने को मिलेगा। तो ये मेरे एक्सपेक्टेशंस है, क्योंकि भाई ये जो अपडेट्स हैं एक्चुअल में ये एक्सपेक्टेड डेट है अगर आप ध्यान से देखोगे, और ये चीज़ काफ़ी लोगों ने नोटिस की भी होगी और काफ़ी लोगों ने नहीं की होगी। बट अगर आप नवंबर के देखोगे सिर्फ और सिर्फ इस सीरीज़ को मिला है, Xiaomi की सीरीज़ को, MI सीरीज़ जिसको बोलते हैं, अभी तो Xiaomi सीरीज़ हो चुकी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको टाइम जो है लग सकता है HyperOS 2.0 का अपडेट रिसीव करने में, क्योंकि भाई काफ़ी ज़्यादा कॉमेंट्स आते हैं आप लोगों के कि भाई बताओ हमारे डिवाइस के लिए जो अपडेट है वो कब तक आएगा। और चेंजेस आपको पता है, हाइपर कोर आएगा जो कि आपके डिवाइस के अंदर जो स्मूथनेस वगैरह है उसको बेटर करेगा। हाइपर कनेक्ट है जो कि कनेक्टिविटी सर्विसेज को बेटर किया जाएगा और डेफिनेटली नए एनिमेशंस आपको मिल जाएंगे। और वैसे मैंने सब कुछ फीचर्स वगैरह आपको बता रखे हैं, बट ये सारे फीचर्स सभी डिवाइसेस के ऊपर आपको नहीं मिलेंगे। आपको पता है बजट डिवाइसेस को यहाँ पे जो है कम फीचर्स मिलते हैं, तो इस बार भी ऐसा ही होने वाला है। बाकी कमेंट्स में बता के जाना कौन सा डिवाइस आपका है और HyperOS 2.0 का अपडेट आपको मिला है या फिर नहीं। और इस मंथ के लिए इस चैनल पे कनेक्टेड रहना, क्योंकि सारे अपडेट्स आपको मैं शेयर करने वाला।